अपने स्क्रीन पर इन दो तस्वीरों को जरा ध्यान से देखिए, एक है उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री योगी आदितिनात और दूसरा है दक्स चौधरी, यूटी के वर्तवान सियंग के बारे में तो आप सब जानते ही हैं, उत्तर प्रदेश इस्तित गोरकपुर में गोरकपुर से ही सांसद रहे और अब लगातार दूसरी बार देश के सबसे बड़े प्रदेश उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री हैं और ये जो दूसरा सक्स आपको दिख रहा है इसका नाम है दक्स चौधरी, खपरों के उसार इसका काम है कपड़े बेचना और गौसा दक्स चौधरी की बात एक साथ क्यों कर रहा हूं तो वो इसलिए क्योंकि बड़ी बड़ी दाढ़ी रखे हुए खुद को गौरकशक बताने वाला ये दक्स उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और उनकी सरकार को खुले आम चैलेंज कर रहा है न सिर्फ उत्तर के ही सफपर दक्स चौधरी भाजपा के ही मुख्यमंत्री को चैलेंज कर रहा है हाल ही में लोगसभा की चुनाओं का पैड़ाम सामने आया उत्तर प्रदेश में भातिये जनता पार्टी की सबसे भ्हंकर जटका लगा अस्री में से 75 सीटें पाने का सपना देखने वाले औ यानि अयोध्या क्यों ही जिस अयोध्या में मंदिर के नाम पर भातिये जनता पार्टी ने पुरिदेश में माहौल बनाकर वोट लेने की कोशिस की नरेंडर मोदी ने कोशिस की उसी मंदिर वाले अस्थान पर भातिये जनता पार्टी की करार ही हार हुई इसे लेकर कर दी। पिछले दिनों हमने एक वीडियो में विस्तार सभब को दिखाया था कि कैसे कैसे आयोध्या के लोगों को भरभरके बीजेपी के लोगों दवारा संगरी तरीके से गालियां दी आ रही है और दिलवाई जा रही है अयोध्या के लोगों को कभी धर्म ग्रोधी कभी राम द्रोही तो कभी देश द्रोही तक बलाया जा रहा है पिसले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि गाली देने वालों को इतनी भी समझ नहीं है कि अयोध्या के ही पांच लाख लोगों ने बीजेपी को भी वोट किया इसी चुनाव में और जब ये लोग गालियां दे रहे हैं तो वो सब के लिए हैं और इन सब के बावजूद बड़ी बात ये है कि चुनाव में हार जीत के बाद क्या अपने ही देश की जनता को कोई पार्टी गाली दे सकती है या दि हार क्यों हुई बीजेपी के लोग जो इस वक्त अयोध्यावासियों को गालियां दे रहे हैं या दिलवार हैं उन्हें भी विचार करना चाहिए कि आखिर अयोध्या में उन्होंने ऐसी कौन सी गल्ती की ऐसा कौन सा पाप किया कि भब्ब्य मंदिर भब्य ऐरपोर्ट पत्रकार यहार कभी न मिलती हैं लोग सवाद चुनाव से क्वाले ही यानि जब मंदिर का कारेकरम होने वाला था उसी वक्त तमाम पत्रकार गोदी मेडिया वाले नहीं स्वतंत्र पत्रकार जो सोचल मेडिया पर काम करते हैं वो आयोध्या गए थे उन लोगों से मिले थे उन्हें सरक पर ला दिया गया और दूसरी तरफ में जाने कितने हजार करोड या लाग करोड खर्च करके देश और दुनिया में परचार किया गया ज़रा सोचिए मंदिर के साथ प्रधान मंतरी मोदी की कितनी तस्वीरे लगाई गई कितनी पोस्टर बाजी हुई कितना प और सबसे महत्वपुन बाद मंदिर के नाम पर भी देश भर से और दुनिया भर से सैकड़ों करोड रुपया चंदा मिला हैं। और अध्या में नहीं वारानसी में भी कासिविशोनात कारेडोर पर जब जाईए तो वहां के आसपास के लोगों से मिलिए। उनसे पूछे कि उनके जीवन में कैसी तबाही आई है। इन सब के बावजूद सबसे महत्वपुन बात ये है कि किसी मंदिर का चुनाव से क्या लेना देना है। ये अलग बात है कि भातिय जनता पार्टी को चुनाव और मंदिर से ही लेना देना है। मंदिर है ही चुनाव के लिए। मगर फिर भी हार पर चिंतर करने की बजाए लोगों को गालिया देना कहां तक उचित है। आपकी स्क्रीम पर ये जो दक्स सौधरी नाम का गक्ति दिख रहा है। इसकी तमाम हरकते जबाब देखेंगे। तो पता चलेगा कि ये पूरी तरह से आतंकी मानसिक्ता का गक्ति है। आतंकी सब्द से यदि आपको कुछ और नजर आता हो, कुछ और यादा रहा हो तो सुन लेजी। आतंकी का मतलब होता है ऐसा गक्ति जो समाज में आतंक फैलाए। उसका जातिया धर्म से कोई मतलब नहीं है। कोई भी यदि वो आतंक का पर रहा है, लोगों को डराता है, तो उसके कर्मों से लोगों के भीतर भै उद्पन होता है, तो फिर वो आतंकी कहा जाना चाहिए। जो समाज में नफरप फैलाए, जो समाज को बाटे, जो समाज में जहर का प्रसार करे, उसे आतंकी कहा जाना चाहिए. अब ज़रा आप दक्स चोधरी के कारणामे सुन लीजिए. अयोध्या में भारतिय जंता पार्टी हार गई, तो इसने सोसल मीडिया पर हद से जादा गंदी गालियां देनी सुरू कर दी, इसकी बातें इतनी घटियां हैं कि हम आपको सुनवा नहीं सकते, मगर यूं समझ लीजिए कि अयोध्या के साथ-साथ ये लोग पूरे के पूरे उत्तरपदेश को टार्गेट कर रहे हैं, उत्तरपदेश की जंता को गालियां दी जा फूल माला पहानाने के आड में यानि उसी बहाने थपड़ जड़ा था, करहिया कुमार के समर्थकों ने इसकी जबरदस पिटाई की मुहनाक सम्मार पिट के थूर दिया, मगर फिर भी करहिया कुमार ने इसके खिलाब कोई अपराद दर्ज नहीं करवाया, आगे की कहानी सुनने से पहले ये तस्वीर आप देख लीजिए, भाजपा सांसान मनोज दिवाली के साथ यहीं दक्सी चौधरी आपको दिखाई दे रहा होगा, इस से पहले गाजियाबाद के टीला मोर थाना, छेत्र इस्थित, गरिमा गार्डन में मदीना मस्जिद है, वहाँ पर फर सामने में गिरफतार भी किया था, यानि दक्स चौधरी और उसके साथियों के सारे कर्म आपको गालिया देना, हिंसा, नफरत और समाज के बातने वाले दिखेंगे, इस वीडियो को सेर कते होई पत्रकार प्रिया सिंह लिखती है, कि खुले आम अयोध्यावासियों को गाल वैसे ही भासा इसकी भी है, इस मामले पर तंज करते हुए निहा सिंहरा ठाओर ने लिखा है, क्या हुआ आटी सेल वालों सिर्फ आयोध्या के मोर्टर्स को ही गालिया दोगे, या फिर इन पर भी कुछ कहना चाहोगी, इनको भी रामदुरही घोसित कर दोना, इन्हें भी गडबंधन से बाहर कर दोना, इसके साथ ही इन्होंने चंदरबाबु नाइडू की तस्वीर सेर की है, वही चंदरबाबु नाइडू जो मुस्लिम तीर्थियात्रियों को एक लाग रुपे की मदद देना चाहते हैं, जो कि सेकुलर विचार भराके हैं, और अब नरेंद पदेश को ही गड़ार घोसित करतिया है, अब सवाल यह है, कि उत्तर पदेश की मक्यमंत्री को यूपी की जनता ने लगातार दो दो बार मैंडेट डेकर कुर्सी पर बिठाया है, तो क्या उसके बदले में यूपी वालों को यहीं मिलेगा, कोई भी सलक्षाप को चक्का F.I.R. दर्ज की गई है, यह दोनों ही हिंदू रक्षा दल से जोड़े हो बताय जा रहे हैं, पुलिस ने क्या बयान दिया है, जरा उसको सुन लिजे, इसके बाद कुछ महत्तोपन वातें करेंगे। युक्तों को पुलिस शिरासत में ले लिया गया है, आवश्यक विदी कारवाही पर चले थे। नहीं है कि इन्होंने अंजाने में कर दिया है, ये लोग आदतन अपराधी नजर आते हैं, कभी विपक्सी पार्टी के निता को थपड़ मार देना, कभी मस्जिद में जाकर माहौल खराब करने की, दंगा कराने की कोशिज करना, तो कभी उत्तर प्रदेश की 25 करोड़ इनके भीतर इतनी हिम्मत कहां से आ रही है, कि ये इस तरह से पूरे उत्तर प्रदेश को गाली देंगे और कोई इनका कुछ कर नहीं पाएगा, बिना किसी भरोसे के तो इतनी हिम्मत करपाना बहुत मुस्किल नजर आता है, सवाल ये भी है, कि उत्तर प्रदेश की जनता अपने मुख्यमंतरी से क्या उम्मीद करें, जो मुख्यमंतरी अपनी ही जबान से आए दिन, अपनी कानून विवस्ता की पीप थप थपाते हो, उन्हीं की राजी की जनता को यदि कोई इस तरह से सर्याम हद से जाड़ा गंदी गंदी और बद्दी गालियां दे रहा हो, तो फिर क्या ये पूरे उत्तरपदेश के लिए और खास कर वहां के सासन प्रिसासन के लिए सर्म की बात नहीं है, और सबसे बड़ा सवाल भारतिय जनता पार्टी की लोगों से, कि हार की ऐसे भी क्या बौखला हाट जो आप अपने ही लोगों को गाली देने लगे, आपको लगता है कि वाट्सेप इनवस्टी और आईटी सिल के गुरगो द्वारा गाली दिलवाकर आप यूपी की जनता को डरा लेंगे, अयुध्या की जनता को डरा लेंगे, क्या आपको नहीं लगता कि उत्तरपदेश की मुख्यमंत्री को और वहां के सासन प्रसासन को दक्स चौधरी जैसे लोगों के खिलाफ ऐसा एक्सन लेना चाहिए जो मिसाल बने और इसके साथ ही भातिय जनता पार्टी के जो लोग और उनके समर्त अध्यवासियों को तथा उत्तरपदेश के लोगों को गड़दार बुला रहे हैं, धर्म विर्दोदी बुला रहे है उन्हें संदेज देना चाहिए, सवाल ये भी है कि यूपी के मुक्रिमंतरी का बुल्डोजर कहा है, जब इस तरह से लोग सरयाम यूपी की 25 करोड जनता को गड़दार बुला रहे हूं, तो फिर बुल्डोजर कहीं नजर क्यों नहीं आता, मैं किसी वी रूप में बुल् दक्स चोधरी जैसे लोगों की घरों पर क्यों नहीं जाता, जो उत्तरपदेश की 25 करोड आबादी को गाली दे रहे हैं, क्या सिर्फ इसलिए, क्योंकि ब्येचु की छात्रा के साथ, जिन लोगों ने कथी दुसकर्म किया, वो भाजपा 80CL के गुरगे थे, वो BJP के आइए, क्या आपको नहीं लगता कि इस आतंकी मानसिक्ता के लोगों को UP के मुख्यमंतरी द्वारा सबक सिखाया जाना चाहिए, क्या UP की जनता यदि अपने मुख्यमंतरी से अपने सम्मान को बचाने के उमेड करें, तो इसमें कुछ अतिस्योक्ती है, किसी राज्य के उख्यमंतरी, प्रधान मंतरी का पद अलग है, देश के भीतर तमाम मुद्वों पर प्रधान मंतरी की आलोचना करने के बावजूर, जब भी कभी विदेशों में, या फिर विदेशों से ऐसी कोई बात आई, जो पुचित नहीं थी, तो हम सब पूरे देशवाची अपने एक ऐसी फौज तयार कर दी गई है, जो गालियां सुनकर आपकी फालोवर बन जाती है, जो नफरत देखकर आपको आईडेल मान लेती है, सोसल मीडिया पर दक्ष के भी लाखों में फालोवर बताय जा रहे हैं, जरा सोची, ऐसे गाली बाज लोगों के भी लाखों आप ऐसी कारवाही करेंगे कि दोबारा वो ऐसी हरकत न करें और उसके जैसा कोई भी ऐसी हरकत न कर सके, प्रदेश की जनता ने उन्हें बहुत सम्मान दिया है, अपने मुख्यमंतरी को बहुत सम्मान दिया है, बदले में उनकी भी जिम्मेदारी कहीं बनती है, कि वो प् झाल